कलेस का कॉंट्रुवर्शियल रियालिटी शो बिग बॉस इन दिनों सुर्खियों में बना हुआ है आए दिन कंटेस्टेंट के बीच लडाई जगडा देखने को मिलता रहता है हाल ही में रश्मी दिसाई और माहिरा के बीच टक्कर देखने को मिली इस लडाई की शिरुवात तब हुई जब माहिरा ने रश्मी को खाना बनाने से मना कर दिया मोही रश्मी खाना बनाने के ज़ित पर अड़ी हुई थी शो से एक वीडियो वाइरल हुआ है जिसमें माहिरा और रश्मी के बीच जबरदस्त नोक जोग देखी जा रही है वीडियो में माहिरा कह रही है कि सुबह जो लंच बनाया है उसे काफी सारे लोगों ने नहीं खाया है और खाना भी रखा हुआ है अगर हम राशन के इस्तमाल करेंगे तो खाना वेस्ट चला जाएगा इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि हमें दोपहर का खाना यूज कर लेना चाहिए माहिरा की इस बात पर रश्मी भड़क जाती है और कहती है कि मैं आप लोगों के लिए खाना बना रही हूँ तो खुशी से खाना चाहिए मेरा मन है खाना बनाने का आपको नहीं खाना है तो या आपकी मर्जी है रश्मी और माहिरा की लडाई यहीं खत्म नहीं होती दोनों के बीच काफी देर तक खाना बनाने की बात को लेकर बहस चलती रही इस बहस में जहां माहिरा ने रश्मी पर खाना बनाने का क्रेडिट अपने नाम करने के लिए लड़ने का इल्जाम लगाया वहीं दूसरी और माहिरा की बात पर रश्मी ने ये कहते हुए जबाब दिया कि मुझे तुम्हारी बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता दोनों के जगड़े की बीच घरवाले भी नजर आए जहां पारस चाबड़ा एक बार फिर माहिरा के सपोर्ट में खड़े दिखे अब देखना ये होगा कि रश्मी और माहिरा के बीच शुरू हुई लड़ाई कहां तक जाती है लड़कियों की इस कैट फाइट के बीच शू में एक और ट्वेस्ट आया है और अपने नाम बिग बॉस तेरह की तरह ये शू दिन पर दिन तेरह होता जा रहा है बिग बॉस हाउस में सधात और शेहनास के बीच लगाता लड़ाई जगड़ा चल रहा है हाल ही में गौतम और फिर कार्तिकारियन पर फ्लिप होने के बाद सधात शेहनास से गुस्सा चल रहे हैं और उन्होंने शेहनास को शो के बाद कभी नहीं मिलने की बात कह डाली है नहीं शहनाज के लिए सद्धार्ट ने ये भी कहा कि वो अपने मम्मी पापा की नहीं हुई तो वो किसी की नहीं हो सकती है सद्धार्ट और शहनाज दोनों एक दूसरे से लगाता लड़ाई जगड़े करते हुए देखे जा रहे हैं आज के एपिसोड में भी शहनाज दो सद्धार्ट के बीच बहुत सारा लड़ाई जगड़ा होने वाला है जहां शहनाज सद्धार्ट पर हावी होती हुई नजर आएंगी सब्सक्राइब आर चैनल और प्रेस द बेल आइकन फूर अपडेट्स